सब बोलते हैं कि Fake News मत स्प्रेड करो, पर आपको कैसे पता चलेगा कि जो आप न्यूज़ बता रहे हो लोगों को वो रियल है या फेक है? तो ये है कुछ टिप्स पता लगाने के लिए कि आपके पास Fake News आई है या वो रियल न्यूज़ है। नंबर वन, आप सोर्स चेक करो। क्या आपने वो एक रैंडम Instagram पोस्ट में देखा है? क्या आपके फेवरेट इन्फ्लुएंसर ने ये ट्विटर पे लिखा है? क्या आपने ये व्हाट्सएप फॉरवर्ड में पढ़ा है? या ये एक रेप्यूटेड न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन से आई है न्यूज़? रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशंस भी कभी-कभी गलतियाँ कर देती हैं या Fake News स्प्रेड करती हैं, but everything you read on the internet is not real. And Photoshop करके फेक इमेजेस बनाना, फेक ट्वीट्स बनाना बहुत ईजी है, trust me. Number two, check कि कितने न्यूज़ सोर्सेज ने इसके बारे में लिखा है। अगर इस न्यूज़ को आए हुए थोड़े घंटे हो गए हैं और सिर्फ एक या दो न्यूज़ सोर्सेज ने ये लिखा है, सो मे बी, uh, you know इसकी पूरी स्टोरी बाहर नहीं आई है या ये क्रेडिबल सोर्स से नहीं आया है। बट यूजुअली अगर, uh, कोई, uh, जेन्युइन स्टोरी होती है तो बहुत सारे news sources within, uh, five to ten hours of the story coming out वो सब आर्टिकल्स लिख देते हैं। अगेन नॉट टू से कि अगर बहुत सारे लोगों ने बोला है तो ये सच ही होगा, but the chances are much higher कि वो सच है। नंबर थ्री, सिर्फ हेडलाइन मत पढ़िए। तो मैंने उसके ऊपर एक पूरा वीडियो किया है जहाँ हमने देखा है कि बहुत सारे न्यूज़ आउटलेट्स जो हैं वो हेडलाइन मैनिपुलेट करते हैं, अ, ताकि लोगों को कुछ और ही लगे। मैंने खुद कितने आर्टिकल्स पढ़े हैं जहाँ रियल स्टोरी जो है वो you know last paragraph में लिखेंगे और हेडलाइन में कुछ और ही लिख देंगे जस्ट ताकि आप क्लिक करो वो आर्टिकल पे। सो मेक श्योर अगर आप कोई न्यूज़ शेयर कर रहे हो किसी और के साथ तो आप वो पूरा आर्टिकल पढ़ो, then only you will know कि वो रियल है या नहीं। नंबर फोर, आप पोस्टिंग का टाइम चेक करो ताकि आपको पता चले वो अभी की न्यूज़ है या पहले की, जो मेरे साथ भी हुआ है। दैट हमारे फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप पे, अ, मार्च में मैसेज आया था कि पूरा बार-, भारत बंद होने वाला है और लॉकडाउन लगने वाला है, एंड then we realise कि वो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी का न्यूज़ आर्टिकल था, मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन का न्यूज़ आर्टिकल नहीं था। सो टू नो कि अगर एक फ्रेश स्टोरी है, रीसेंट स्टोरी है, अ, यू नीड टू चेक कि कब ये पोस्ट हुई थी। नंबर फाइव, चेक कि अगर वो एक डेवलपिंग स्टोरी है, नेसेसरी नहीं है कि कुछ इवेंट हो रहा है तो उसके पूरे डिटेल्स एक बार में ही बाहर आ जाएं। ऐसे भी होता है कि एवरी डे उसके बारे में आप कुछ न्यू लर्न करते हो, कुछ अपडेट आता है। तो अगर आप कोई इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हो तो आप उसके बारे में अपडेटेड भी रहो। एंड मैंने भी ये गलती की है। फ्यू डेज बैक मैंने एक पोस्ट शेयर किया था जो ट्वेंटी एथ जून का था, दैट you know Twitter ने इंडिया के मैप में से, अ, जम्मू एंड कश्मीर को अच्छे से नहीं दिखाया है। बट मैंने उसके एक दो दिन बाद पोस्ट किया जब तक Twitter had already taken it down. Somebody in the comments उन्होंने मुझे करेक्ट किया that hey there is an update on the story, and मैंने जाके वहाँ कैप्शन अपडेट कर दिया as soon as possible. So कोई भी स्टोरी जो डेवलपिंग है उसके रेगुलर अपडेट्स आ रहे हैं, सो आप, अ, अगर उसमें इंटरेस्टेड हो रेगुलरली कीप चेकिंग कि उसमें क्या हो रहा है, एंड नॉट दैट आप you know, इशू पूरा सॉल्व हो गया है या बहुत कुछ चेंज हो गया है और आप अभी भी फर्स्ट सेकंड पॉइंट की बात कर रहे हो। नंबर सिक्स, चेक अगर ये एक आर्टिकल है या एक न्यूज़ रिपोर्ट है। बहुत सारे जो न्यूज़पेपर्स भी होते हैं या डिफरेंट वेबसाइट्स होते हैं वो आर्टिकल्स लिखते हैं, ओपिनियन आर्टिकल्स लिखते हैं, वो रियल न्यूज़ नहीं होती है, फैक्ट्स नहीं होते हैं, वो बस उनकी क्या थॉट्स है एक इशू के बारे में वो होती हैं। कुछ जो न्यूज़ साइट्स हैं वो थोड़ा ओपन रखते हैं, वो बताते हैं कि एक ओपिनियन है, ये एक आर्टिकल है, पर कुछ हैं वो you know उसको सीक्रेटली रखते हैं, रख, रखते हैं और आपको ऐसा लगता है ओ ये तो एक रियल न्यूज़ है। So keep a watch for that. Whatever it is, fake news से हम कितना भी भागने की कोशिश करें हम उसे कम्प्लीटली तो इरेडिकेट नहीं कर सकते। And in fact I feel you know I read it somewhere it's true that fake news spreads faster than actual news. But still अगर आप थोड़ा भी you know check रखो कि आप क्या शेयर कर रहे हो, आपके फ्रेंड्स और फैमिली क्या शेयर कर रहे हैं, so the number of times आप Fake News uh, को बिलीव करो या उसे किसी और को बताओ, दैट विल प्रॉब्ली रिड्यूस. ये सिर्फ मेरी टिप्स थी और कुछ स्टेप्स थे जो मैं फॉलो करती हूँ। अगर आपके पास कोई और आइडियाज़ है कि कैसे आप चेक करते हो कोई न्यूज़ रियल है या फेक है, let me know in the comments down below. कुछ लोगों ने मुझे मैसेज किया दैट uh, बहुत ज़्यादा ही लंबे वीडियोज़ हो गए हैं, make shorter videos. So yes, this was a shorter video, I hope you liked it. और आप कौन से और टॉपिक्स पे वीडियोज़ देखना चाहते हैं, let me know know in the comments down below. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिए एंड uh, आप मुझे बहुत सारे प्लेटफॉर्म से ढूंढ सकते हैं, which is YouTube and Facebook and Instagram. And that is all for this video. Bye bye, I see you in the next one.